नमस्ते दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके आपके ही चैनल में nayanpokharkar प्रोफेशनल ट्रेडर। तो ये वीडियो में हम लोग देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आने वाला है कल, उसका मार्केट के ऊपर मतलब निफ्टी और BankNifty के ऊपर क्या इम्पैक्ट हो सकता है। ऑलरेडी मार्केट में डाउनफॉल कंटिन्यू रहेगा या फिर वहाँ से मार्केट रिवर्स होके ऊपर जाएगा, इसके बारे में हम लोग फंडामेंटल एनालिसिस भी करेंगे और टेक्निकल एनालिसिस भी करेंगे प्राइस एक्शन के हिसाब से। तो सबसे पहले देख लेते हैं सुप्रीम कोर्ट में क्या इशू चल रहा है मोरेटोरियम के बारे में। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता रहेगा, जो कोरोना वायरस का इम्पैक्ट हुआ था, वो कोरोना वायरस के इम्पैक्ट की वजह से गवर्नमेंट ने इनिशियली क्या किया था, एक मोरेटोरियम दिया था। ये मोरेटोरियम के पीरियड को जो है वो मोरेटोरियम के पीरियड को इनिशियली तीन महीने के लिए बताया गया था, फिर उसके बाद उसको एक्सटेंड करके छः महीने के लिए कर दिया। तो ये जो मोरेटोरियम का पीरियड है, ये मोरेटोरियम के पीरियड में आपको क्या करना होता है कि आपने जो भी कमर्शियल बैंक रहेंगे या गवर्नमेंट सेक्टर के बैंक रहेंगे, ये बैंक से आपने जो लोन लिया रहेगा वो लोन का आपको हर महीने आपको रिपेमेंट करना पड़ता है। तो ये रिपेमेंट में करने का जो टाइम रहता है, तो गवर्नमेंट ने मोरेटोरियम पीरियड में ये छः महीने तक आप अगर रीपेमेंट भी नहीं करते तो कुछ भी इशू नहीं आ सकता, ये डिसीजन गवर्नमेंट ने ले लिया था। तो ये जो मोरेटोरियम का पीरियड है, ये मोरेटोरियम के पीरियड में इंटरेस्ट रेट जो आपको लगता है वो इंटरेस्ट रेट आपको पे करना पड़ता है। तो ये जो इंटरेस्ट रेट के इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ता है, तो वहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन फाइल किया है regarding the waiver of the interest occurred during the moratorium period, तो इसका जो हियरिंग है, इसका हियरिंग फ्राइडे के दिन मतलब कल के दिन होने वाला है। अगर यहाँ पे कंप्लीट वेवियर मिल जाता है तो इसका बैंकिंग सेक्टर के ऊपर और नॉन बैंकिंग सेक्टर के ऊपर, जो नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज है उनके ऊपर बहुत ही बहुत ही बहुत ही बुरा असर पड़ सकता है। तो इसके लिए आपको कल के दिन देखना पड़ेगा कि सुप्रीम कोर्ट का क्या फैसला आता है और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के हिसाब से फिर आपको प्राइस एक्शन देख के मार्केट में काम करना पड़ेगा। तो अभी चलते हैं प्राइस एक्शन के ऊपर कि प्राइस एक्शन के हिसाब से हमें किस तरीके का डिसीजन लेना पड़ेगा। तो अभी हम लोग आ चुके हैं BankNifty के चार्ट के ऊपर। इससे पहले मैं आपको आज का परफॉर्मेंस दिखाना चाहता हूँ। ये जो अपना टेलीग्राम का चैनल है nayanpokharkar के नाम से, जहाँ पे छत्तीस हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं, यहाँ पे मैं फ्री में टिप्स भी देता हूँ और फ्री में निफ्टी और BankNifty के लेवल भी देता हूँ। यहाँ पे मैंने नौ बजकर सैंतीस मिनट पर एक लेवल दिया था और अगर आप देखोगे तो एग्जैक्टली उसी लेवल को मार्केट ने टच किया और वहाँ से ही मार्केट नीचे घूम गया और डायरेक्टली वन साइडेड मार्केट ने फॉल दे दिया।
तो इस तरीके के लेवल में वो टेलीग्राम के फ्री चैनल में देता हूँ। उस लेवल के ऊपर कैसे ट्रेड करना है इसका भी एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बना के मेरे यूट्यूब के चैनल में डाल दिया है, आप वो वीडियो देख सकते हो। तो अभी अगर प्राइस एक्शन के हिसाब से हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक कंटिन्यूस अपसाइडेड मोमेंटम हो चुका था। मैंने मेरे पुराने वाले YouTube video में ऑलरेडी बता दिया था कि जब भी मार्केट में एक कंटिन्यूस अपसाइडेड ट्रेंडी का फेज़ आता है, ट्रेंडी फेज़ के बाद मार्केट एक रेंज बाउंड फेज़ में चला जाता है, जिसको टेक्निकल लैंग्वेज में कंसोलिडेशन का फेज़ भी बोलते हैं। तो ये ट्रेंडी फेज़ के बाद यहाँ पे एक कंसोलिडेशन का फेज़ डेवलप हो चुका है। अभी ये जो कंसोलिडेशन का फेज़ है वो जितना लंबा रहता है उतना ब्रेकआउट के बाद बहुत बढ़िया मोमेंटम वन साइडेड आपको मिलता है। तो ये जो कंसोलिडेशन का फेज़ यहाँ पे बना हुआ है इसमें दो पॉसिबिलिटी बनती है। एक तो मार्केट अपसाइड की तरफ ब्रेक हो सकता है और दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि मार्केट डाउन साइड की तरफ ब्रेक हो सकता है। अभी मार्केट अपसाइड की तरफ ब्रेक होगा या डाउन साइड की तरफ ब्रेक होगा, इसका एनालिसिस करने के लिए हम लोगों को क्या करना है, करना पड़ता है, fundamental factor plus technical factor को एक साथ यूज करना पड़ता है। अभी फंडामेंटल फैक्टर में मैंने जैसा आपको बताया सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन ट्रिगर पॉइंट रहेगा और टेक्निकल फैक्टर में हम लोग प्राइस एक्शन का यूज़ करेंगे और देखेंगे क्या हो सकता है। तो अभी मैं आप, आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा। जब भी आप कौन सा भी कंसोलिडेशन के फेज़ को एनालाइज करते हो तो कंसोलिडेशन के फेज़ में मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, ये सिंपल एनालिसिस करने का एक सिंपल टेक्निक मैं आपको बताता हूँ। ये जो कंसोलिडेशन का फेज़ है, ये कंसोलिडेशन के फेज़ में कितने कैंडल आ रहे हैं वो नंबर ऑफ कैंडल्स को आपको गिनना पड़ेगा। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो टोटल नंबर ऑफ कैंडल्स आ रहे हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात कैंडल आ रहे हैं। उसमें से बुलिश कैंडल कितने हैं, तो बुलिश कैंडल सिर्फ दो है और बेरिश कैंडल कितने हैं, तो बेरिश कैंडल यहाँ पे बन रहे हैं पाँच। मतलब ये कंसोलिडेशन का जो फेज़ है, रेंज बाउंड जो फेज़ है, वो रेंज बाउंड फेज़ यहाँ पे आपको इंडिकेशन दे रहा है कि यहाँ पे डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट होने की ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। ये हो गई पहली बात। लेकिन ये टेक्निकल फैक्टर हो गया। इसके लिए आपको फंडामेंटल ट्रिगर चाहिए। जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या आता है, अगर मार्केट ये कंसोलिडेशन के फेज को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो मार्केट नीचे आने की पॉसिबिलिटी है। दूसरा एक टेक्निकल पॉइंट आपको मैं बताना चाहता हूँ प्राइस एक्शन के हिसाब से। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मार्केट ने कंटिन्यूस ऊपर जाके एक टॉप बनाया, ये टॉप बना के मार्केट नीचे आ गया, फिर दोबारा मार्केट ऊपर जाके नियर अबाउट सेम लेवल पे टॉप बनाया और फिर मार्केट नीचे आ रहा है। तो ये हो गया आपका टॉप नंबर वन और ये हो गया आपका टॉप नंबर टू।
तो एक सिंपल लैंग्वेज में यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक डबल टॉप जैसा स्ट्रक्चर बन चुका है। ये डबल टॉप जैसे स्ट्रक्चर को अगर मार्केट ब्रेक करता है तो ये जो मिड पॉइंट आपको आ रहा है, ये पॉइंट को अगर मार्केट डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो बहुत बड़ा फॉल होने की पॉसिबिलिटी है। तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ता है, ये जो डिस्टेंस है ये मेजर करना पड़ता है और उतना ही फॉल नीचे होने की एक पॉसिबिलिटी रहती है। ये पॉसिबिलिटी कब रहती है, जब ये मिड पॉइंट को मार्केट नीचे की तरफ ब्रेक करेगा तभी मार्केट नीचे आ सकता है। अगर मान लो कि कल कोई फाइनल डिसीजन नहीं आता तो क्या हो जाएगा, मार्केट यहाँ पे आके पॉज करेगा और यहाँ से ऊपर घूमने की भी पॉसिबिलिटी है। तो कल के दिन आपको देखना पड़ेगा कि सुप्रीम कोर्ट का क्या डिसीजन आता है। सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आने से पहले जो मोमेंटम होने वाला है कल के दिन, उसको अगर आपको एनालाइज करना है तो वहाँ पे आपको इंट्राडे का चार्ट देखना पड़ेगा। इंट्राडे के चार्ट में अगर आप देखोगे तो मार्केट ने यहाँ पे एक कंसोलिडेशन का जो जोन बनाया हुआ है, ये कंसोलिडेशन के जोन को आपको याद रखना पड़ेगा। अगर मार्केट यहाँ पे ऊपर की तरफ ओपन होता है तो मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट होने की ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। अगर मार्केट मान लो कि बहुत डाउन ओपन होता है, अगर एशियन क्यूज अच्छे नहीं रहेंगे, आज डाउ का क्लोजिंग अच्छा नहीं रहेगा, तो मार्केट बहुत नीचे अगर ओपन होता है तो इमीडिएट आपको सेल का पोजीशन नहीं लेना है, आपको वेट करना है कि मार्केट ये लेवल पर आ जाए और फिर यहाँ से आप सेल का पोजीशन ले सकते हो। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, ना ही प्लस में ओपन होता है ना ही माइनस में ओपन होता है, तो आपको वेट करना ही पड़ेगा कि जब तक गवर्नमेंट, जब तक सुप्रीम कोर्ट का कोई डिसीजन नहीं आता तब तक। तो ये हो गया BANKNIFTY का एनालिसिस। उसी तरीके से हम लोग निफ्टी का एनालिसिस करते हैं। तो निफ्टी के डेली चार्ट के ऊपर अगर आप जाके देखते हो तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि मार्केट में जो अप ट्रेंड बना हुआ है वो अप ट्रेंड कंटिन्यू था। अप ट्रेंड का क्या डेफिनेशन होता है दोस्तों, जब market series of higher highs बनाते जाता है और सीरीज ऑफ हाइयर लोज बनाते जाता है तो उसको हम लोग अप ट्रेंड बोलते हैं। अभी ये जो अप ट्रेंड का फेज था उसके बाद ये जो मार्केट नीचे आता है इसको बोलते हैं रिट्रेसमेंट। तो यहाँ पे ये अप ट्रेंड कंटिन्यू होकर रिट्रेसमेंट चालू हो गया, फिर ये मार्केट अप ट्रेंड में चला गया और फिर अभी रिट्रेसमेंट के मोड में मार्केट है। तो जब तक मार्केट यह ट्रेंड लाइन के ऊपर रहेगा तब तक हम लोग बोल सकते हैं कि मार्केट में अप ट्रेंड कंटिन्यू है, लेकिन अप ट्रेंड का ये रिट्रेसमेंट का फेज चल रहा है, यह हमें जानना पड़ेगा। तो अगर हम लोग निफ्टी का एनालिसिस करते हैं कल के दिन के लिए, तो कल के दिन निफ्टी क्या कर सकता है, तो इसके, इसको देखने के लिए आपको जाना पड़ेगा आवरली चार्ट के ऊपर। तो आवरली चार्ट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आप देखते हो कि मार्केट नीचे आने के बाद यहाँ पे एक कंसोलिडेशन की फेज में चला गया। फिर दोबारा जब मार्केट नीचे आता है तो यहाँ पे एक्सपेक्टेड ये है कि मार्केट एक कंसोलिडेशन की फेज में चला जाए और ये कंसोलिडेशन का फेज जब तक कोई फंडामेंटल ट्रिगर नहीं आता सुप्रीम कोर्ट की तरफ से तब तक यह कंसोलिडेशन का फेज बना रह सकता है। और जैसे ही मार्केट में ट्रिगर मिल जाता है मार्केट वन साइडेड मोमेंटम कल भी दे सकता है। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि मार्केट में कल के दिन कहाँ पे ओपनिंग होता है, ऊपर ओपन होता है, नीचे ओपन होता है या फ्लैट ओपन होता है, तो उस हिसाब से आपको कल के दिन ट्रेड करना पड़ेगा। तो जैसा मैंने आज के दिन के लिए यहाँ पे BANKNIFTY का लेवल दिया था, उसी तरीके का लेवल मैं यहाँ पे Telegram Channel में अपडेट कर दूंगा। ये Telegram Channel में मैं लेवल्स भी अपडेट कर देता हूँ और फ्री में सिग्नल्स भी देता हूँ और ये सिग्नल के ऊपर मैं खुद भी ट्रेड करता हूँ। और मेरे यहाँ पे मैंने रियल ट्रेड प्रूफ भी दिखाए हुए हैं with the exchange execution order number और एग्जीक्यूटेड स्टेटस के साथ। उसी तरीके से यहाँ पे मैं जो इम्पोर्टेंट फोकस देता हूँ वो देता हूँ रिस्क रिवॉर्ड रेशो के ऊपर। जितना बढ़िया रिस्क रिवॉर्ड रेशो आपको मिलेगा उतना बढ़िया रिजल्ट आपको मिलेगा। और यहाँ पे मैं रियल ट्रेड प्रूफ के साथ दिखाता हूँ कि किस तरीके से वो रिस्क रिवॉर्ड रेशो मिला हुआ है। तो ये जो Telegram Channel का लिंक है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन की बॉक्स में दिया हुआ है। यहाँ पे ये लिंक के ऊपर क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हो, ये कम्प्लीटली FREE service है। उसी तरीके से अपना एक एजुकेशनल चैनल है YOUTUBE के ऊपर nayanpokharkar प्रोफेशनल ट्रेडर के नाम से। ये, ये जो एजुकेशनल चैनल है इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी बहुत सारे एजुकेशनल वीडियोस डाले हुए हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप ये एजुकेशनल वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, ये वीडियो चैनल को, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो जैसे ही मैं कोई नया एजुकेशनल वीडियो लॉन्च करता हूँ इमीडिएट आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिए और लाइक करने के बाद शेयर कीजिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाएगा। अगर आपको किसी पर्टिकुलर स्टॉक का कंप्लीट टेक्निकल एनालिसिस करके चाहिए तो कमेंट सेक्शन में मुझे वो स्टॉक का नाम बता दीजिए, मैं मेरी तरफ से वो स्टॉक का कंप्लीट एनालिसिस करने की पूरी की पूरी कोशिश करूँगा। आशा है कि ये वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। Thank you very much.